हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back our official YouTube channel law with Ronit. दोस्तों आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। साथियों एक नए वीडियो और एक नए ऑफिशियल अपडेट के साथ आपके सामने आ रहे हैं। जी हाँ साथियों, ये जो अपडेट मैं आप लोगों के लिए लेकर के आ रहा हूं ये आपके ही jharkhand judiciary के प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन से रिलेटेड है। जी हाँ साथियों, आज हम बात करेंगे वन लाइनर फैक्ट के बारे में। किससे रिलेटेड? तो साथियों आप सभी लोगों को पता है कि आज जो भी मैं लेकर के आया हूं ये criminal procedure code 1973 से रिलेटेड सभी के सभी वन लाइनर मैं आपके सामने डिस्कस करने वाला हूं। तो यहां से आपके एग्जामिनेशन में बार बार क्वेश्चन बनता है, इसीलिए इन सभी टॉपिक्स को मैं लेकर के आया हूं। सबसे पहले साथियों यहाँ पे स्ट्रेटेजी ये है कि मैं वन लाइनर आपके सामने सॉल्व करूंगा। जैसे ही हमारा वन लाइनर कंप्लीट हो जाएगा फिर इससे रिलेटेड मैं नेक्स्ट एक सेशन लेकर के आऊंगा और उस नेक्स्ट सेशन में एमसीक्यू टाइप्स के भी आपके लिए क्वेश्चंस मैं लेकर के आऊंगा। तो आइए एक एक करके यहाँ पे जो भी हमारे वन लाइनर बन सकते हैं criminal procedure code को लेकर के, उन सभी प्रोसीजर कोड से रिलेटेड एक एक वन लाइनर्स को हम आपके सामने सॉल्व कराने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है साफ साफ कि code of criminal procedure 1973 की हम बात करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे जो भी चीजें करेंगे साथियों वो चैप्टर वाइज हम यहाँ पे करने का काम करेंगे, क्योंकि जब आप प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन देने जाते हैं अपने एग्जामिनेशन सेंटर पे तो आपको वहां पे आपके प्रिलिमिनरी पोर्शन से नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। और आप क्या करते हैं, ये सारे टॉपिक ऐसे होते हैं जिनको स्टूडेंट छोड़ देते हैं, पढ़ने का कोई जरूरत नहीं समझते हैं। उनको लगता है कि मैंने अरेस्ट चैप्टर पढ़ लिया, मैंने अरेस्ट पढ़ लिया, कॉग्निजेबल ऑफेंसेस पढ़ लिया, नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस पढ़ लिया, फिर चार्जेस पढ़ लिया, इन सभी चीजों को पढ़ करके जाते हैं। लेकिन ये जो प्रिलिमिनरी आपका होता है साथियों, अगर हम चैप्टर नंबर फर्स्ट की बात करें तो यहां से नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, खास करके जो आपके section नंबर 2 होते हैं। section नंबर 2 में पूरे के पूरे आपके डेफिनेशन क्लॉजेज होते हैं और उन डेफिनेशन क्लॉजेज से आपसे बार बार क्वेश्चन पूछे जाने का काम किया जाता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक एक वन लाइनर्स को आपके सामने रखने का काम करेंगे जो कि आपके हर एक एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट होगा। और अभी जो मैं यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूं साथियों, ये आपके झारखंड और एमपी judiciary के एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे डिस्कशन कर रहा हूं। तो सबसे पहला जो हमारे पास वन लाइनर है साथियों, ये पहला वन लाइनर हम लोगों से क्या कहना चाहता है? ये कहना चाहता है कि CrPC come under the concurrent list. साथियों आप सभी लोगों को पता है जब जब हम कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की बात करते हैं तो वहां पे हमको स्केड्यूल्स देखने के लिए मिलता है। अब हमारे पास कितने नंबर ऑफ स्केड्यूल्स हैं आप सभी लोग जरूर हमें कमेंट करके बताइएगा। लेकिन हमारे पास एक 7th number का स्केड्यूल्स होता है, उसमें हमें 3 लिस्ट देखने के लिए मिलता है। एक हमें स्टेट लिस्ट देखने के लिए मिलता है, एक सेंट्रल लिस्ट हमें देखने के लिए मिलता है, और तीसरा जो हमें लिस्ट देखने के लिए मिलता है वो हमें कंकरेंट लिस्ट देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पे ये आपको समझाने का काम किया जा रहा है कि जो CrPC होता है, जो criminal procedure code हमारा 1973 का है, आपसे सिंपली पूछा जा सकता है कि ये किस लिस्ट के अंतर्गत इसको कंसीडर किया जाता है, किस लिस्ट के अंतर्गत हम इसको देखने का काम करते हैं। क्या ये स्टेट लिस्ट का मैटर होता है जो हमारा CrPC होता है? आप कहेंगे, कंफ्यूज रहेंगे कि क्या ये स्टेट लिस्ट में फॉल करता है। फिर कुछ देर बाद सेंट्रल लिस्ट की बात आएगी, आप कहेंगे कि क्या सेंट्रल लिस्ट के अंतर्गत फॉल करता है। आप देखेंगे कि हर स्टेट का वहां पे अमेंडमेंट आपको देखने के लिए मिलेगा, कहीं उत्तर प्रदेश का अमेंडमेंट आपको देखने के लिए मिलेगा, कहीं बिहार का अमेंडमेंट आपको देखने के लिए मिलेगा। तो आपको लगेगा कि सही बात कर रहा है, कि लग रहा है ये स्टेट लिस्ट का मैटर है, इसीलिए इस पे स्टेट क्या कर रहा है, अपने अपने अमेंडमेंट किए हैं बाय the timing, जैसा जिसको जरूरत लगा है। लेकिन आप सभी लोग गलत होंगे एट that time जब आपके एग्जामिनेशन में इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। यहां पे साफ साफ बताया जा रहा है कि जो आपका CrPC है साथियों, ये कंकरेंट लिस्ट का मैटर होता है। ये बात आप गांठ बांध करके रख लीजिएगा कि कंकरेंट लिस्ट क्या होता है। जब जब हम कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की बात करेंगे वहां पे हमें कंकरेंट लिस्ट देखने के लिए मिलता है, और ये जो चीजें हैं हमारा ये कंकरेंट लिस्ट का ही मामला होता है। शेड्यूल नंबर 7 को अगर हम देखते हैं, correct concurrent list of the constitution of India, it can be amended either by the parliament और बाय एनी स्टेट लेजिस्लेचर। अब आप यहां पे गेम देखिए, गेम ये कहा जा रहा है कि इसमें अमेंडमेंट कौन कर सकता है, ईदर लगा कर दिया था, कह रहा था it can be amended either by the parliament और बाय the state legislature की बात कर रहा है। parliament भी इसमें अमेंडमेंट कर सकता है, साथ ही साथ जो स्टेट लेजिस्लेचर होता है, जो स्टेट का, जो मैंने आपको बताया है ना कि आप कभी कभार देखेंगे कि यूपी का अमेंडमेंट आपको देखने के लिए CPC में आपके CrPC के अंतर्गत देखने के लिए मिलता है। फिर आप देखेंगे कि तो बिहार का भी अमेंडमेंट दिया है, बिहार ने अपने तरीके से यहाँ पे अमेंडमेंट करने का काम किया है। साथ ही साथ देखेंगे मध्य प्रदेश के द्वारा भी अपना अमेंडमेंट किया गया, झारखंड के द्वारा अपना अमेंडमेंट किया गया है। तो आपको लगेगा अरे भाई ये फॉल किसमें कर रहा है, ये क्या स्टेट लिस्ट का मैटर है क्या कि बार बार इसमें स्टेट अपना अमेंडमेंट कर रहा है? भाई parliament तो पूरा सर्वसर्वा है, parliament के द्वारा तो हमारा पूरा का पूरा CrPC ड्राफ्ट करके बना करके दिया ही गया है, तो क्या इसमें स्टेट भी कर रहा है और हमारा सेंट्रल भी कर रहा है, तो क्या ये दोनों का मिक्सअप है क्या? तो आप यहां पर देख सकते हैं कि ये बात आपको ऑलरेडी बता दिया गया है, ये कंकरेंट लिस्ट का मामला है और यहां पर दोनों लोगों के द्वारा हमारे सेंट्रल लेवल के द्वारा और हमारे स्टेट लेवल के द्वारा, दोनों के द्वारा इस पे क्या किया जा सकता है, इस पे चेंजेस किए जा सकते हैं। जो भी उनको लग रहा है कि नहीं ये बदलाव हमें करने हैं, तो आप स्वतंत्र हैं, आप धूमधाम से इसमें बदलाव कर सकते हैं। अभी तक ये आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला टॉपिक था, तो इसको मैंने यहाँ पे बताने का काम किया। यहां से क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में बनते हैं और प्रीवियस ईयर पेपर को अगर आप देखेंगे तो आपको इस नेचर के क्वेश्चन भी आपको देखने के लिए मिलेंगे। या फिर आप इंटरव्यू फेस करने जाते हैं तो एट that time भी आपसे पूछा जा सकता है कि CrPC किसके अंडर फॉल करता है, स्टेट लिस्ट के अंतर्गत कि कंकरेंट लिस्ट के अंतर्गत या फिर सेंट्रल लिस्ट के अंतर्गत। फिर यहां पर देखिए नेक्स्ट वन लाइनर आपसे क्या कर रहा है, कह रहा है CrPC 1973 is based on the report of the 41st law commission. ये बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है और बेसिक क्वेश्चन कभी कभी आ जाता है तो हमें रुला करके छोड़ देता है, हमारे नंबर लेकर के चले जाते हैं। तो इस बार हमें अपने नंबर नहीं कटवाने हैं, इस बार हमें नंबर लेकर के आना है। एन केन प्रकेण जिस तरह से भी हो सके हमें jharkhand judiciary के प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन को क्रैक तो करना ही करना है। नेक्स्ट वन लाइनर को देखिए, नेक्स्ट वन लाइनर आपसे क्या कर रहा है, जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे कॉन्सेप्ट आपका भी क्लियर होता चलेगा। साथियों बिल्कुल भी आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है CrPC को लेकर के। यहां पर आप देखिए क्या कह रहा है, ये प्रोविजन आपसे क्या कहना चाहता है, कह रहा है the provision of this code except chapter number 8, 10 and 11। ये तीन चैप्टर है साथियों, इसको क्या कर दिया गया, इसको एक्सेप्ट कर दिया गया है, छोड़ दिया गया है। अगर हम किसकी बात करें तो CrPC की बात करते हैं, तो CrPC के द्वारा चैप्टर नंबर 8 को, चैप्टर नंबर 10 को और चैप्टर नंबर 11 को एक्सेप्ट कर दिया गया है। कह रहा है shall not apply to the state of Nagaland and the tribals area of Assam की बात करते हैं, वही ट्राइबल एरिया ऑफ आसाम जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंतर्गत डिफाइन किया गया है कि हाँ ये ट्राइबल एरिया कंसीडर किए जाते हैं। ठीक, साथ ही साथ करा है refer to in paragraph of 20 of 6 schedule. मैंने अभी स्केड्यूल का जिक्र किया था, मैंने 7th number के स्केड्यूल्स का जिक्र किया था, और ये जो यहाँ पे ट्राइबल्स एरिया की बात की जाती है ये किस स्केड्यूल्स का मामला है साथियों, तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के स्केड्यूल नंबर 6 का मामला है। जो भी स्केड्यूल 6 में बताया गया है tribals area chapter number 8, 10 and 11 उनके ऊपर अप्लाई नहीं होता है। साथ ही साथ देखिए कर रहा है to the constitution except those area within the local limit of the municipality of this Shillong सी बात यहां पे कर रहा है। तो जो चैप्टर्स यहां पे छोड़ने के लिए कहा है उन चैप्टर्स को छोड़ करके खास करके आपको यह ध्यान में रखना है कि ट्राइबल्स एरिया ऑफ आसाम, जो कि हमको कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के कहां पर दे रखा है, तो स्केड्यूल नंबर 6 के अंतर्गत प्रोवाइड कर रहा है, उनको छोड़ करके हमारा ये अप्लाई करेगा। ये बात आपको बस ध्यान में रखना है। अगर आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो इसी नेचर के और इसी टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, इससे बढ़ करके इससे घट करके आपसे क्वेश्चन पूछने का वहां पे काम नहीं किया जाएगा। आगे देखिए, जो आपसे आपके एग्जामिनेशन में डायरेक्ट हिट करने वाला क्वेश्चन है section नंबर 2, जो कि सबसे बड़ा section है आपका। सबसे बड़ा इन the sense ये है कि सारे के सारे डेफिनेशन क्लॉजेज आपको वहीं पर देखने के लिए मिलता है। और जब जब हम डेफिनेशन क्लॉजेज की साथियों बात करते हैं तो डेफिनेशन क्लॉजेज आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होते हैं। एक बार नहीं, दो बार नहीं, दसियों बार आपके प्रीवियस ईयर पेपर में आपको डेफिनेशन क्लॉजेज से क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे। तो यहां पे देखिए वन लाइनर दे रखा है और इस वन लाइनर में आपसे क्या पूछने का काम कर रहा है, कह रहा है कि complaint does not include a police report. Complaint does not include, complaint में भैया पुलिस रिपोर्ट को हम इंक्लूड नहीं करते हैं। ऐसा नहीं कह सकते हैं कि हमने तो कंप्लेन कर दिया है तो जो कंप्लेन हमने कर दिया है वो पुलिस रिपोर्ट है, ऐसा बिल्कुल नहीं कहा जा सकता है। साफ साफ यहां पे कह रहा है कि कंप्लेन जो होता है does not include a police report. जो हमारा कंप्लेन होता है वो किसी भी प्रकार से कोई भी पुलिस रिपोर्ट को एक्सेप्ट यहां पे नहीं करता है। यह बात आपको बस ध्यान में रखना होगा। नेक्स्ट वन लाइनर जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, नेक्स्ट वन लाइनर आप लोगों से कहना चाहता है, कर रहे हैं complaint as defined under section number 2D। आप सभी लोगों को पता है, मैं बार बार आप सभी लोगों से यही बात कह रहा हूं कि CrPC के section नंबर 2 के पास अगर हम जाएंगे तो CrPC का section नंबर 2 पूरा का पूरा हमें डेफिनेशन क्लॉजेस बताता हुआ चलेगा और उसी में एक इंपॉर्टेंट डेफिनेशन हमारा होता है section 2, जहां पे हमको क्या डिफाइन करके रखा है section नंबर 2D के अंतर्गत। तो कहा जा रहा है complaint is defined under section number 2D। इसका मतलब क्या होता है, कंप्लेन का मतलब क्या होता है, किसी प्रकार का एलिगेशन। अब किस प्रकार का एलिगेशन हो सकता है, किसी भी प्रकार का एलिगेशन मेड कैसा किया जाता है, ओरली और रिटन। या तो आप ओरली कर रहे हैं या फिर आप रिटन में दे रहे हैं। किसको दे रहे हैं यह आपको याद होना चाहिए। टू the magistrate की बात की जा रही है। किसकी बात की जा रही है, या तो आप ओरली कंप्लेन कर रहे हैं या फिर आप रिटन में कंप्लेन दे रहे हैं। किसको दे रहे हैं, मजिस्ट्रेट को। यहां पर देखिए लिखा है magistrate within a view of his taking action under this code की बात करते हैं। इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कंप्लेन कहते हैं। या तो हम लिख करके देंगे या फिर हम बोल करके देंगे। और ये डिफाइन कहां पर किया गया है, तो हमारे criminal procedure code 1973 के section नंबर 2D के अंतर्गत ये डिफाइन करके हमको दे रखा है। और ये हमारे लिए कंप्लेंट बहुत ही ज्यादा जरूरी की चीजें हैं, इसीलिए हमें इसे याद करने की और समझने की आवश्यकता है।
अब यहां पर नेक्स्ट वन लाइनर देखिए, और नेक्स्ट वन लाइनर आपसे क्या कहना चाहता है, कुछ बताना चाहता है, ये कहना चाहता है, क्या कहना चाहता है, कह रहा है डीम्ड कंप्लेंट। अब डीम्ड कंप्लेंट क्या होता है, किसको हम लोग एज अ डीम्ड कंप्लेंट के रूप में इस्तेमाल करते हैं, क्या होता है डीम्ड कंप्लेंट, आइए जानते हैं। Deemed complaint a final report made by a police officer. जो एक कोई फाइनल रिपोर्ट होता है, जो एफआर होता है, जिसको किसके द्वारा लगाया जाता है, तो कोई भी एफआर होता है जो कि लगाया जाता है किसी ना किसी पुलिस ऑफिसर के द्वारा। अगर हम कहेंगे कि हम फाइनल रिपोर्ट लगा देंगे, भाई मैं क्या हूं, मेरी क्या क्रेडिबिलिटी है, मेरी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है। लेकिन जब जब फाइनल रिपोर्ट की बात आती है तो फाइनल रिपोर्ट किसके द्वारा बनाया जाता है, तो फाइनल रिपोर्ट बनाया जाता है साथियों पुलिस ऑफिसर के द्वारा ही बनाया जाता है। और कब बनाया जाता है, जब किसी भी मामले को क्या किया जाता है, डिस्क्लोज किया जाता है, तभी हमने फाइनल रिपोर्ट वहां पे जमा करने की बात आती है। देखिए यहां पर लिखा है, कह रहा है a final report made by the police officer which discloses the commission of a non cognizable offences. यहां पे कौन से ऑफेंसेस की बात कर रहा है, नॉन कॉग्निजेबल। हमारे पास दो प्रकार के ऑफेंसेस होते हैं, एक कॉग्निजेबल ऑफेंसेस होते हैं और एक नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस होते हैं। अगर हम कहें कि कॉग्निजेबल ऑफेंसेस आपको कहां डिफाइन कर रखा है और नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस आपको कहां डिफाइन कर रखा है, तो कॉग्निजेबल ऑफेंसेस की जब जब हम बात करेंगे तो साथियों section नंबर 154 के अंतर्गत हमको कॉग्निजेबल ऑफेंसेस देखने के लिए मिलता है। जब जब कॉग्निजेबल ऑफेंस में पुलिस क्या करेगी, एफआईआर की लॉजिंग करेंगी, तब तब वो कॉग्निजेंस लेगी और पुलिस एट that time क्या आएगी, जब हमारे एफआईआर की लॉजिंग होगी तो एट that time police हरकत में आएगी। मींस कि पुलिस को वर्क करना पड़ेगा। कब, जब section नंबर 154 का हम इस्तेमाल करेंगे तो 154 में हम जाकर के एफआईआर की लॉजिंग कराएंगे, या तो हम बोल करके एफआईआर लिखवा सकते हैं या फिर हम लिख करके लेकर के गए हैं वो दे देंगे, वो एफआईआर की लॉजिंग हो जाती है। जैसे ही हमारे एफआईआर की लॉजिंग हो जाती है, पुलिस भाई साहब क्या करेंगे, एक एफआईआर की कॉपी हमें कैसे देंगे, फ्री ऑफ कॉस्ट देंगे, किसी भी प्रकार का कोई भी हमसे पैसा नहीं लेंगे। जैसे ही हमारे एफआईआर लिख ली जाती है, हमें पढ़ करके सुनाएंगे भी कि हाँ भाई तुमने ये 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 चीजें वहां पे मेंशन करवाई है, इन सभी पॉइंट्स को आपने लिखवाने का काम किया है। साथ ही साथ वहां पे हमसे सिग्नेचर भी करवाया जाएगा। ये सारी प्रक्रिया अपनाई जाती है जब कभी भी हम थाने पे जाते हैं, पुलिस स्टेशन जाते हैं, चौकी जाते हैं, क्या करवाने के लिए, लॉजिंग कराने के लिए एफआईआर, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। ये तो थी कहानी section नंबर 154 की। साथ ही साथ जब हम 155 की बात करते हैं, जिसमें नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस की बात करते हैं, इसी वाले की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, इस नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस की बात करते हैं।
तो ये नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस आप लोगों से क्या कहता है? ये नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस कहता है कि इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम एनसीआर करते हैं। क्या करते हैं? इसमें हम नॉन कॉग्निजेबल रिपोर्ट इसमें हम ले लेते हैं और उसको लेकर के रखे रहते हैं। इसमें किसी भी प्रकार का पुलिस बिना मजिस्ट्रेट के आज्ञा के, बिना मजिस्ट्रेट के परमिशन के कोई भी कॉग्निजेंस लेने का काम नहीं करती है। लेकिन जब जब हम 154 का इस्तेमाल करवाएंगे, जब जब हम एफआईआर की लॉजिंग करवाएंगे पुलिस स्टेशन में जाकर के, तो पुलिस उस पर क्या करेगी, पुलिस एट that time हरकत में आएगी और वो अपना काम करना स्टार्ट करेगी। जिसके खिलाफ हम लिखवाए रहेंगे उसको धरने का, उसको पकड़ने का, उसको अरेस्ट करने का काम यहीं से स्टार्ट होता है जब जब हम एफआईआर की लॉजिंग करवाते हैं। तो ये चीजें आपको यहां पे समझ में आनी चाहिए। बात छिड़ी थी यहां पे फाइनल रिपोर्ट की, फाइनल रिपोर्ट एफआर की बात छिड़ी थी। तो एफआर लगाने का काम कौन करता है साथियों? तो आप सभी लोगों को पता अब हो गया होगा कि फाइनल रिपोर्ट लगाने का काम पुलिस करती है। कब करती है? जब किसी भी प्रकार का कोई भी मामला को क्या करती है, डिस्क्लोज करती है, उसको बंद करने का काम करती है। Disclosures of commission of a non cognizable offences की बात हम यहां पे करते हैं। आगे देखिए कर रहा है police officer making such report shall be deemed to be the complaint. इसको पुलिस ऑफिसर क्या करता है, इसको मान लेता है कि ये क्या है, एज अ कंप्लेंट के रूप में यहां पे हमारे सामने रखने का काम किया गया है। तो आप सभी लोगों को ये चीजें यहां पे पता चल गई कि हाँ, जो पुलिस रिपोर्ट लगाई जाती है ये किसके द्वारा लगाई जाती है, तो जो पुलिस रिपोर्ट लगाई जाती है वो फाइनल रिपोर्ट जो लगाई जाती है वो पुलिस ऑफिसर के द्वारा यहाँ पे लगाई जाती है। नेक्स्ट यहाँ पे आपके पास section देखने के लिए मिल रहा है, section नंबर 2G की हम बात करते हैं। यहाँ पे ये वन लाइनर देखिए और ये वन लाइनर आपसे क्या कहना चाहता है, ये वन लाइनर आपसे कहना चाहता है कि section 2G define inquiry and it's does not include trial. अब देखिए कितनी अच्छी बात यहां पे कर दिया है। यहां पे यह बता दिया है कि section नंबर 2G की हम बात करते हैं। कौन जी? जैसे हम पार्ले जी कहते हैं उसी तरह हम 2G कहेंगे। 2G घोटाला देश में हुआ, इसे आप याद करके रख सकते हैं और काफी लंबे समय तक आप इसको याद करके रख सकते हैं। 2G Parle जी, जिस तरह से आप निमोनिक्स बना सकते हैं उस तरह से आप बना करके इस्तेमाल करने का काम करिए। कहा जा रहा है कि section 2G, जो हमारा section 2G है, ये क्या करता है, ये डिफाइन करने का काम करता है। किसको डिफाइन करने का काम करता है? तो किसी भी प्रकार के इंक्वायरी को, and it does not include trial. यहां पे इंक्वायरी को डिफाइन करने का काम कर रहा है, किसी भी प्रकार का कोई भी ट्रायल डिफाइन करने का काम यहां पे नहीं किया जा रहा है। किसके अकॉर्डिंग, किस section के अकॉर्डिंग? तो हमारे CrPC के section नंबर 2G के अकॉर्डिंग ये बात बताई जा रही है। ये बात आपको पता चल गई होगी। कह रहा है inquiry is conducted either by a magistrate और a court under this code.
या फिर या तो मजिस्ट्रेट के द्वारा किया जा सकता है या कोर्ट के अंडर में किसी को भी इंटीमेट करके उसको करवाई जा सकती है। बस इतना ही ये 2G Parle जी आपसे कहना चाहता है। तो ये बातें मैं उम्मीद करता हूं आप सभी लोगों को समझ में आ गया होगा कि 2G यहां पे आपसे क्या कहना चाहता है। साथ ही साथ इसका भाई 2H भी आपके साथ आ रहा है, ये भी आपसे कुछ ना कुछ कहना चाहता है। जब 2G कहेगा तो 2H भी कुछ कहेगा। अब 2H क्या आपको डिफाइन करता है, तो 2H जो होता है साथियों ये बात करता है इन्वेस्टिगेशन का। किसकी बात करता है? 2H जो हमारा है, 2H भी बहुत सीधा साधा नहीं व्यक्ति है। 2H कहता है कि section 2H जो होता है ये डिफाइन करता है इन्वेस्टिगेशन को, छानबीन को। हम पुलिस वाले से कहते हैं साहब आपने अच्छे से छानबीन नहीं किया होगा, इसीलिए मामला आपको समझ में नहीं आ रहा। अच्छे से छानबीन करिए, अच्छे से उसको इन्वेस्टिगेट करने का काम करिए। वही कह रहा है कि section 2H define investigation. Investigation include all the proceeding, जितने भी प्रोसीडिंग्स वहां पे टेक प्लेस करती है, all the proceeding and the collection of the evidence. जैसे ही पुलिस जाएगी, पुलिस देखेगी कि किसी का अगर हत्या हुआ है तो वहां पे वो क्या पाएगी, कुछ ना कुछ ब्लड स्टेन्स उसको देखने के लिए मिलेगा। जाहिर सी बात है अगर हम किसी को मार दिए हैं तो जाहिर सी बात है अगर व्यक्ति गिरा पड़ा है तो कुछ ना कुछ खून बहे होंगे, कुछ ना कुछ वहां से वो एविडेंसेस कलेक्ट करने का काम करेगी। कब ये करेगी पुलिस? तो section नंबर 2H के अकॉर्डिंग पुलिस जाएगी और पुलिस जाकर के वहां पे क्या करेगी, स्पॉट पे, जिस स्पॉट पे ये घटना घटी है वहां जाकर के इन्वेस्टिगेटिंग करने का काम करेगी। और इन्वेस्टिगेट करेगी तो उसको क्या मिलेगा, तो उसको साक्ष्य मिलेगा। क्या मिलेगा? उसको एविडेंस मिलेगा। और उसी एविडेंसेस के बिहाफ पे हर एक चीज को हम प्रूव, डिस्प्रूव और not prove करने का काम करते हैं। आइए देखते हैं आगे और क्या कह रहा है। कह रहा है collection of evidences conducted by a police officer और by any person who is authorised by a magistrate. या तो पुलिस ऑफिसर जा करके इन्वेस्टिगेशन कर सकती है, या फिर किसी भी व्यक्ति को ऑथोराइज्ड किया जा सकता है। किसके द्वारा ऑथोराइज्ड किया जा सकता है? किसी अंकल के द्वारा ऑथोराइज्ड किया जा सकता है? बिल्कुल नहीं। किसके द्वारा ऑथोराइज्ड किया जा सकता है? तो मजिस्ट्रेट साहब के द्वारा ही ऑथोराइज्ड किया जा सकता है, वही जाकर के वहां पे इन्वेस्टिगेशन कर सकता है। ऐसा नहीं कि जो भी इन्वेस्टिगेशन कंडक्ट करवाई जाएगी section नंबर 2H के अंतर्गत वो सिर्फ और सिर्फ पुलिस ही कर सकता है, नहीं, ऐसा नहीं है। पुलिस कर सकता है, साथ ही साथ किसी व्यक्ति को अगर मजिस्ट्रेट साहब के द्वारा ऑथोराइज्ड कर दिया गया है तो वो व्यक्ति भी जाकर के क्या कर सकता है, वहां पे इन्वेस्टिगेशन कर सकता है। कह रहा है magistrate himself can not investigate in any offences. Magistrate जाकर के हिमसेल्फ खुद जा करके वो इन्वेस्टिगेट करने का काम नहीं कर सकता है। उसके पास हथियार है, जब मेरे पास पासा है तो मैं पासा फेंकने का काम करूंगा। पुलिस है हमारे पास, पुलिस से हम नहीं कराना चाहते, हम किसी और भी पर्सन को क्या कर सकते हैं, ऑथोराइज्ड कर सकते हैं कि भाई तुम जाओ और तुम जा करके पता लगा करके आओ।
सिपाही तुम जाओ और चोर का वहां पे पता लगा करके आओ। पता लगा करके जैसे ही तुमको कुछ इंफॉर्मेशन मिलता है, कोई भी एविडेंसेस मिलता है, तो तुम ला करके हमें बताने का काम करो। ऐसा नहीं कि राजा खुद चला जाएगा, नहीं चलो हम चल करके वहां पे पता लगाने का काम करेंगे, ऐसा नहीं होगा। क्योंकि यहाँ पे वर्डिंग्स यहाँ पे साफ साफ लिख दिया है, can not investigate in any offences. किसी भी ऑफेंसेस में मजिस्ट्रेट साहब खुद जाकर के इन्वेस्टिगेट करने का वहां पे स्पॉट पे काम नहीं करेंगे। ये काम मजिस्ट्रेट साहब का होता ही नहीं है। जो काम मजिस्ट्रेट साहब को दिया गया है वो अपना काम मजिस्ट्रेट साहब करेंगे, जो पुलिस को काम दिया गया पुलिस अपनी काम करेगी। सबको अपना अपना काम दिया गया, ऐसा नहीं कि सबको एक ही काम दे दिया जाएगा, नहीं, इन्वेस्टिगेट भी मजिस्ट्रेट साहब ही करेंगे, जजमेंट मजिस्ट्रेट साहब ही देंगे। पता चलेगा कि चोर को पकड़ेंगे मजिस्ट्रेट साहब ही, तो मजिस्ट्रेट साहब हैं, वो हनुमान जी तो है नहीं कि सब कुछ एक साथ कर लेंगे। यहां पर देखिए section नंबर 2I आप लोगों से क्या कहना चाहता है। जो भी हम यहां पे चल रहे हैं लेकर के, सभी के सभी आपके CrPC के डेफिनेशन क्लॉजेस को लेकर के चल रहे हैं। ये डेफिनेशन क्लॉजेस आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब section नंबर 2I की बारी आ गई। 2I क्या कहता है? 2I की जब जब हम बात करेंगे ये हमें जुडिशियल प्रोसीडिंग्स के बारे में बताता है। हम अगर कोर्ट में जाते हैं तो कोर्ट में जाते ही क्या कहते हैं, हम कहते हैं अब जुडिशियल प्रोसीडिंग हमारा स्टार्ट हो गया, मींस कि हमारा मुकदमा चलने लगा। तो जब जब हम 2I के पास जाएंगे तो 2I हमारा क्या कहता है, कहता है भैया आ तो गए हो। 2I साफ साफ कहता है आ गए हो, अब हम तुम्हारा क्या करेंगे, यहाँ पे जुडिशियल प्रोसीडिंग्स को स्टार्ट कराएंगे। Section number 2I stated that judicial proceeding include any proceedings in the course of which evidence is or may be legally taken oath की बात कर रहा है। जो भी हम एविडेंसेस टेक करेंगे वो किस पे लेंगे साथियों, वो ओथ पे, एज अ शपथ पत्र पे हम क्या कर सकते हैं, आपके सभी के सभी एविडेंसेस को लेने का काम करेंगे। यही बात आपका सिंपली 2I यहां पे बताने का काम कर रहा है। अब हमारे पास जो इंपॉर्टेंट section आ रहा है साथियों, और इस section को आपको बार बार याद करके रखने की आवश्यकता होगी क्योंकि यहां से बार बार क्वेश्चन आपका बनता है। 2L की बात कर रहा है, क्या कह रहा है, जब जब हम 2L की बात करेंगे साथियों तो ये नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस की बात करता है। 2L cognizable, 2L cognizable. अब जैसे भी आप याद कर सकते हैं, याद होना चाहिए एट that time जब आपके परीक्षा में पूछा जाए। कॉग्निजेबल, कॉग्निजेबल, यल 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 आ रहा है तो यल से क्या कर रहा है, 2L के अंतर्गत नॉन कॉग्निजेबल के बारे में हमको मोटा मोटा एक आइडिया मिल गया कि है। देखिए क्या कह रहा है, 2L define the non cognizable offences. कह रहा है कि डिफाइन करता है non cognizable offences. Non cognizable offences का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है Which means an offences in which a police officer has no authority to arrest without warrant। जब मैं आपके सामने बात कर रहा था, किसकी बात कर रहा था, तो यहां पर देखिए, जब मैं यहां पे बात कर रहा था दो सेक्शंस के बारे में मैं बात कर रहा था। एक मैं बात कर रहा था section नंबर 154 की बात कर रहा था और दूसरा जो हम बात कर रहे थे वो section नंबर 155 की बात कर रहे थे। इन्हीं दो सेक्शंस की हम बात यहां पे कर रहे थे। लेकिन जब जब हम आगे बढ़ रहे थे यहां पे, जब जब हम यहां पे आगे बढ़ रहे थे तो मैंने कहा था कि इसमें लॉजिंग होती है। किसकी लॉजिंग होती है? इसमें एफआईआर की, इसमें फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट की लॉजिंग होती है। और इसमें क्या होता है, इसमें एनसीआर कर दिया जाता है। इसमें एफआईआर की अगर हम बात करें, अगर हम इसकी बात करें, section नंबर 154 की बात करें, तो जब जब इसकी लॉजिंग होगी, जब जब 154 की यहां पे लॉजिंग होगी, तब तब क्या होगा, तब तब यहां पे जो आपकी पुलिस पावर है, जो पुलिस या बल है, वो यहां पे क्या होगी, एक्टिवली होगी और एक्टिवली पार्टिसिपेशन करने का काम करेगी। अपना जो भी यहां पे पावर है उस पावर को अप्लाई करने का काम करेगी, जाएगी चैप्टर नंबर पूरे 5 को अप्लाई करेगी। किसके चैप्टर नंबर 5 को? तो जो भी आपके CrPC के चैप्टर नंबर 5 की अगर हम बात करते हैं, पूरे के पूरे अरेस्ट प्रोविजंस को यहां पे देखने को आपको मिलेगा। क्या देखने के लिए मिलेगा? पूरा का पूरा अरेस्ट। जैसे एफआईआर की लॉजिंग होगी, ये भाई साहब जाएंगे, पुलिस जाएंगे और किसी भी व्यक्ति को जिसके खिलाफ वो मुकदमा दर्ज कराया जाएगा, जिसके खिलाफ एफआईआर की लॉजिंग कराई जाएगी, उनको पकड़ने का, उनको उनसे चीजों को, उनसे सबूत को इकट्ठा करने का काम ये करेगी। लेकिन जब जब हम इनकी बात करते हैं, किन की बात करते हैं, जब जब हम section नंबर 155 की बात करते हैं जिसमें हमारा एनसीआर फॉल करता है, जब जब हम एनसीआर की बात करेंगे तो इसमें अरेस्ट करने की क्षमता नहीं है, नहीं है और बिल्कुल नहीं है। कब तक नहीं है? तो यहां पे साफ साफ कह रहा है police officer has no authority to arrest without warrant. जब तक यहां पे वारंट नहीं आएगा, क्या नहीं आएगा साथियों, जब तक यहां पे वारंट नहीं आएगा तब तक पुलिस भाई साहब किसी भी व्यक्ति को गिरफ्तार नहीं कर सकते हैं। लेकिन अगर हम 154 की बात करें तो 154 में इतनी पावर है कि सिर्फ और सिर्फ एफआईआर की अगर लॉजिंग हो जाती है तो जाएंगे पुलिस ऑफिसर और उस व्यक्ति को गिरफ्तार करके लेकर के चले आएंगे, उसके पूरे के पूरे फंडामेंटल राइट को कर्टेल करके लेकर के चले आएंगे। इतनी पावर यहां पर पुलिस ऑफिसर को दी गई है section नंबर 154 के अंतर्गत। तो आप समझ सकते हैं कि नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस और कॉग्निजेबल ऑफेंसेस आपके एग्जामिनेशन के लिए, साथ ही साथ एज अ ह्यूमन अगर आप समाज को अच्छे तरह से जानना चाहते हैं, समाज में अगर रहना चाहते हैं, तो आपको ये दोनों सेक्शंस जान करके रखने होंगे कि हाँ कॉग्निजेबल ऑफेंसेस क्या होता है, नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस क्या होता है, और ये जमाने की मांग है कि इन सभी चीजों को, इन सभी टर्मिनोलॉजीज को जानने की आवश्यकता है आपको।
आगे आइए, आगे यहां पर देखिए नेक्स्ट आपके सामने आ रहा है, ये भी सेक्शंस है आपका, किसका है आपका, ये भी डेफिनेशन क्लॉजेज ही है। अब आप कहेंगे कि ये किसका डेफिनेशन क्लॉजेज है, तो मैं फिर कहूंगा कि CrPC के section नंबर 2 का ये भी डेफिनेशन क्लॉजेज है। और ये definition clauses section number 2N आपसे क्या कहना चाहता है, 2N आपसे कहना चाहता है कि section number 2N define offences. ये किसकी बात करता है, ऑफेंसेस की बात कर रहा है। और अगर हम ऑफेंसेस को देखना चाहेंगे तो हमको कहां ऑफेंसेस देखने के लिए मिलेगा साथियों, ऑफेंसेस देखने के लिए हमें IPC के अंतर्गत मिलता है। और जब जब हम section नंबर 40 के पास जाते हैं, किसके पास जाते हैं, जब जब हम indian penal code 1860 के section नंबर 40 के पास जाते हैं तो वहां पे भी हमें ऑफेंसेस देखने के लिए मिलता है, जिसमें हमें एक्टस रिया, मेंस रिया और भी एलिमेंट्स हमें देखने के लिए मिलते हैं। लेकिन आप सिंपली याद कर लीजिए कि CrPC में कभी भी आपसे पूछे कि ऑफेंस कहां पर देखने के लिए मिलता है, तो CrPC के अंतर्गत ऑफेंस section नंबर 2N के अंतर्गत मिलता है। और IPC में कहां पर मिलता है, तो IPC में section नंबर 40 के अंतर्गत आपको ऑफेंस मिलता है। ये दोनों चीजें एक साथ कोरिलेट होकर के ही पढ़ी जा सकती हैं और जितना बेहतर तरीके से आप कोरिलेट कर सकते हैं चीजों को, एक दूसरे के साथ रीड विथ कर सकते हैं, उतना ही चीजें आपके सामने बेहतर आने वाली हैं। तो क्या कह रहा है section 2N, 2N बता दिया मींस कि अपराध के बारे में, ऑफेंस के बारे में यहां पे बताने का काम कर दिया। Which means any act और ओमिशन, किसी भी प्रकार का कोई भी act होगा या ओमिशन होगा। अब आप कहेंगे कि ये act और ओमिशन भी कहीं ना कहीं पढ़ा हुआ लग रहा है, तो मैं कहूंगा हां बिल्कुल आपका पढ़ा हुआ act और ओमिशन भी लगेगा। और ये भी कहां का आपका मैटर है, act का ओमिशन और act और ओमिशन, तो ये भी साथियों आपको IPC के ही अंतर्गत देखने के लिए मिलेगा। आप पढ़ते होंगे indian penal code का section नंबर 34 के ऊपर आप जाएंगे act ओमिशन आपको देखने के लिए मिलेगा, इलीगल ओमिशन आपको देखने के लिए मिलेगा। 34 में आपको क्या दिया गया है, 34 तो सभी को ही पड़ता है, कॉमन इंटेंशन की बात करता है। जब जब हम कॉमन इंटेंशन की बात करेंगे तो उसी के ऊपर आपको act और इलीगल ओमिशन भी देखने के लिए मिलेगा। तो ये चीजें आप इस तरह से कोरिलेट करके आप याद कर सकते हैं। 34 याद करेंगे तो ऊपर को भी दो section आप देख लीजिएगा, उसमें आपको ये चीजें देखने के लिए मिल जाएंगी कि act और ओमिशन के बारे में हमको कहां डिफाइन कर रखा है अगर हम indian penal code को पढ़ते हैं। ये ना कहिएगा कि कमेंट में हमको ये ना डालने लगिएगा कि नहीं आपने section 34 बताया, नहीं, section 34 में आपका indian penal code के पास जाएंगे तो आपको वहां पे कॉमन इंटेंशन दिखेगा, और कॉमन इंटेंशन के आप जब ऊपर जाएंगे तब आपको act और ओमिशंस के बारे में आपको देखने के लिए मिलेगा। कह रहा है act और omission punishable under a law, it include any act in respect of which a complaint may be made under the section 20 of the Cattle Trespass Act 1871 की बात कर रहा है। ये Cattle Trespass Act की बात कर रहा है, section नंबर 20 की बात कर रहा है, जो कि 1871 का कानून था, उसी के अकॉर्डेंस में यहाँ पे बातें आपको करता हुआ मिल रहा है। आगे हम चलेंगे, आगे की भी चीजों को देखेंगे कि आगे के चीज में क्या कह रहा है।
सबसे अच्छा section आपके पास आ गया। अगर हम कहें CrPC के, तो कह रहा है section नंबर 2U। तू क्यों आया है भाई? 2U का मतलब होता है 2 क्यों आया है? मैं इसलिए आया हूं क्योंकि मैं क्या हूं, मैं भाई साहब का पब्लिक प्रोसिक्यूटर हूं, मैं पब्लिक प्रोसिक्यूटर हूं, इसीलिए मैं यहां पे आया हूं। तू क्यों आ गया है भाई? तो मैं पब्लिक प्रोसिक्यूटर हूं और मेरा तो आना सबसे ज्यादा जरूरी है। 2U public prosecutor, इस तरह से भी आप याद करके चीजों को रख सकते हैं। तो कहा जा रहा है कि section 2U define public prosecutor as any person appointed under section number 24। किसके अंतर्गत बात कर रहा है? तो section नंबर 24 की बात कर रहा है। और section नंबर 24 किसका section नंबर 24? IPC का नहीं, ये section नंबर 24 की बात कर रहा है, पब्लिक प्रोसिक्यूटर साहब की बात कर रहा है। और कहां पे हमको section नंबर 24 CrPC के ही अंतर्गत हमको पब्लिक प्रोसिक्यूटर साहब देखने के लिए मिलते हैं, उन्हीं पब्लिक प्रोसिक्यूटर्स की बात कर रहा है। कह रहा है कि person appointed under section number 24 and include any person acting under the definition of the public prosecutor। ये बात यहां पे कर रहा है। जब जब 2U की बात आएगी डेफिनेशन क्लॉजेस के अंतर्गत, तो डेफिनेशन क्लॉजेस में हमारे कौन फॉल करेंगे? तो डेफिनेशन क्लॉजेस में हमारे फॉल करेंगे हमारे पब्लिक प्रोसिक्यूटर, जो कि डिफाइन किए गए हैं CrPC के section नंबर 24 के अंतर्गत। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। साथ ही साथ हम फिर यहां पे नेक्स्ट वन लाइनर को देखेंगे और यहां पे भी आपको डेफिनेशन क्लॉजेस ही देखने के लिए मिलेगा। डेफिनेशन क्लॉजेस में आपसे कहा क्या जा रहा है? कहा जा रहा है section नंबर 2W। जब जब हम 2W की बात करेंगे तब कहीं ना कहीं हमें समन्स देखने के लिए मिलता है। भैया मान लीजिए मैंने सब कुछ कर लिया है, आपको बार बार कोर्ट प्यार से बुला रही थी, आप नहीं सुन रहे थे, क्या करेगी अब आपके लिए समन जारी करेगी। तो समन जारी करेगी तो इसका डेफिनेशन हमें कहां देखने के लिए मिलेगा? समन क्या होता है, किसको कहते हैं? डायरेक्ट हम section के पास तो भाग करके जाएंगे नहीं, हम डेफिनेशन क्लॉजेस को देखेंगे। और डेफिनेशन क्लॉजेस हमारा कहां पर डिफाइन कर रखा है समन के बारे में अगर हम बात करेंगे तो ये 2W के अंतर्गत हमारा डिफाइन कर रखा है। कहा जा रहा है section 2W define summon cases. Section 2W के ही अंतर्गत क्या डिफाइन किया गया है? पूरे के पूरे हमारे समन केसेस को जो भी होगा उसके बारे में बताने का यहां पे काम किया गया है। साथ ही साथ यहां पे एक और आपके पास आ रहा है वन लाइन, और ये वन लाइनर आपसे क्या कहना चाहता है, ये भी अपने तकलीफ को बताना चाहता है। कहा जा रहा है कि section नंबर 2W define victim. ये किसकी बात कर रहा है? कह रहा है ये तो डिफाइन कर रहा है विक्टिम। विक्टिम कौन होता है? विक्टिम के अंतर्गत किस किस को शामिल किया जा रहा है? क्या वही व्यक्ति ओरिजिनली विक्टिम होता है जिसके ऊपर किसी भी प्रकार का कोई भी इंजरी कमिट हुआ होगा या किसी भी प्रकार का कोई उसको लॉसेस हुआ होगा? क्या बस वही विक्टिम के अंतर्गत फॉल करता है कि या उसके गार्जियन भी विक्टिम होते हैं? मान लीजिए कि आपका भाई है, ठीक, आपका भाई है। अगर आपके भाई का किसी भी प्रकार से एक्सीडेंट हो जा रहा है तो क्या आप पीड़ित नहीं रहते हैं? सिर्फ और सिर्फ आपका भाई ही एट that time पीड़ित रहता है? पीड़ित तो आप भी रहते हैं। उसी के बारे में आप समझाने के लिए कह रहा है। कह रहा है section 2WA। अभी तक तो सिंगल सिंगल चल रहा था, लेकिन इसके साथ भाई साहब ये भी जुड़ गए हैं, W के साथ A भी जुड़ गया है। ये बार बार आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। कह रहा है section 2WA define victim which means a person who has suffered any losses or injury caused by any act or omission of the accused person, जो कि accused person से यहां पे मिला है। तो विक्टिम के अंतर्गत क्या होता है, किसी भी प्रकार का कोई भी आपने लॉस किया, कोई भी लॉस आपको हुआ हो या किसी भी प्रकार का इंजरी हुआ हो, तो ये सभी के सभी कहां पे आ जाएंगे, ये सभी के सभी विक्टिम यहां पे बताने का काम कर रहा है। साथ ही साथ यहां पे कह रहा है गार्जियन और legal heir of the victim are also included in the definition of victim. जब हम यहां पे विक्टिम की बात कर रहे हैं, 2WA की बात कर रहे हैं, तो उसके गार्जियन या फिर उसके लीगल हेयर जो भी हो सकते हैं वो सभी के सभी किसके अंतर्गत शामिल हो सकते हैं, वो सभी के सभी हमारे विक्टिम के अंतर्गत शामिल हो सकते हैं। और यही चीज मैं आपको आगे समझाना चाहता था कि विक्टिम सिर्फ और सिर्फ वही नहीं हो सकता है, सिर्फ आपका भाई ही पीड़ित नहीं हो सकता है। जाहिर सी बात है, भाई को अगर आपके चोट लगी है, एक्सीडेंट हुआ है, तो आप भी तो हॉस्पिटल में जा रहे हैं, आप भी तो अपना समय बर्बाद कर रहे हैं, साथ ही साथ वहां पे हॉस्पिटल में पैसा भी इन्वेस्ट कर रहे हैं कि हमारा भाई किसी भी तरह से ठीक हो जाए। आप भी तो लेकर के मेंटल प्रेशर में बने हैं, तो आप क्या उसके लीगल हेयर हैं? आप क्या विक्टिम के अंतर्गत आप नहीं आ रहे हैं? तो धूमधाम से आ रहे हैं, तो आपको भी क्या माना जा रहा है, आपको भी यहाँ पे विक्टिम ही माना जा रहा है। साथ ही साथ यहाँ पे नेक्स्ट हमारे पास section आ रहा है, जो जो इंपॉर्टेंट section है उन सभी इंपॉर्टेंट section मींस की डेफिनेशन क्लॉजेस को यहाँ पे रखने का काम किया गया है। अगर आप डेफिनेशन अच्छे तरीके से याद कर लेते हैं, डेफिनेशन को अच्छे तरह से समझ लेते हैं, तो मान के चलिए 2-4 नंबर आपका कहीं ना कहीं यहाँ पे बढ़ना ही बढ़ना तय है। और ये काफी स्टूडेंट्स को ये चीज याद होता नहीं है, इस तरह से जिस तरह से आप यहाँ पे समझने का काम कर रहे हैं। 2x में कर रहा है, 2x define करता है वारंट केसेस। अभी आप लोगों ने समन केसेस को देखने का काम किया है, तो बस समने देंगे, समन से भी भाई साहब नहीं आ रहे हैं, इतने इज्जतदार हैं कि वो समन देने के बाद भी कह रहे हैं ठीक है समन भेजते रहो हम नहीं आएंगे। कोर्ट भी कहती है बेटा तुम डाल डाल चलो तो हम पात पात चलेंगे, क्या करेंगे हम वारंट जारी कर देंगे। अब यहां पे क्या कर दिया जाता है, section नंबर 2X का इस्तेमाल करती है कोर्ट और यहां पे क्या कर देती है, वारंट जारी कर देती है। वारंट जाएगा, पुलिस जहां पे भी रहेंगे पकड़ करके लेकर के आपके सामने हाजिर करेगी। किसके सामने? मजिस्ट्रेट साहब के सामने हाजिर करने का काम करेगी। कहा जा रहा है section 2X define warrant cases which means any offences punishable with death imprisonment for life और for a term exceeding 2 years की बात यहां पे की जाती है। तभी वारंट यहां पे जारी किया जा सकता है जब ये दोनों चीजें यहां पे फॉल कर रही है, या तो डेथ इंप्रिजनमेंट फॉर लाइफ का हो और करके यहां पर दिया जा रहा है, और मैं आपको दे रहा है कि टर्म एक्सीडिंग 2 इयर्स का। तो ये आप देख सकते थे कि पूरे के पूरे हमने एक एक वन लाइनर को यहां पे सॉल्व कराने का काम किया, जो कि आपके section नंबर 2 के डेफिनेशन क्लॉजेस से डील कर रहा था। अब हम नेक्स्ट चैप्टर में पहुंचेंगे और नेक्स्ट चैप्टर आपसे यहां पे क्या कह रहा है, कह रहा है कि constitution of criminal courts and offices की बात कर रहा है। किस तरह से संरचना हुई है, किसकी संरचना हुई है, हमारी और आपकी संरचना के बारे में यहां पे बात नहीं कर रहा है, ये बात कर रहा है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ क्रिमिनल कोर्ट्स का, किस तरह से क्रिमिनल कोर्ट्स की संरचना की गई है और उसके ऑफिसेस की संरचना की गई है, उसके ऑफिसेस को बनाने का काम किया गया है। तो ये सारी चीजों को हम यहां पर देखने का काम करेंगे। अभी तक जो भी हमने डील किया है वो section नंबर 2 को अच्छे से डील करने का काम किया है, क्योंकि section नंबर 2 का इतना ज्यादा वेटेज है कि वो आपको कुछ ना कुछ नंबर दिला करके जाता है। बाकी अब हम इन लोगों को देखते हैं कि इन लोगों में क्या क्या देखने के लिए आपको मिल रहा है। तो अगर हम चैप्टर नंबर 2 की बात करेंगे तो चैप्टर नंबर 2 में सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट हमारे लिए section होता है साथियों, वो section नंबर 6 हमारा यहाँ पे सबसे ज्यादा यहाँ पे इंपॉर्टेंट हमको लगता है, क्योंकि यहाँ पे हमें क्या देखने के लिए मिलता है, यहाँ पे हमें हायरार्की देखने के लिए मिलता है। कह रहा है as per section 6 there are 4 classes of criminal court except high court. यहां पे किसको एक्सेप्ट करने का काम किया गया है, तो साथियों आप देख सकते हैं कि यहां पे हाई कोर्ट को एक्सेप्ट करने का काम किया गया है। और किसको रखा गया है, तो यहां पे 4 क्लासेस होते हैं आपके क्रिमिनल कोर्ट्स के। ये आपके section नंबर 6 के अंतर्गत बताने का काम किया गया है और ये चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। जब आपसे reason and assertion based question पूछा जाएगा, साथ ही साथ आपसे निगेटिव टर्मिनोलॉजी बेस्ड क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो वहां पे आपके सामने हाई कोर्ट भी एज अ ऑप्शन के तौर पे रखा जाएगा। लेकिन जब आप इस वन लाइनर को पढ़े रहेंगे एट that time आप बताएंगे कि नहीं, मुझे पता चल गया हाई कोर्ट हमारे साथ गेम खेल रहा है, हाई कोर्ट तो section नंबर 6 के अंतर्गत नहीं आएगा, अगर ये कहीं ना कहीं आ रहा है तो हमारा नंबर खा करके जाएगा। तो ये याद रखिएगा कि जब जब हम section 6 की बात करेंगे, खास करके CrPC की, तो सिर्फ हमारे पास 4 होते हैं, 4 क्लासेस होते हैं क्रिमिनल कोर्ट्स के, इसमें किसी भी प्रकार से हमारा हाई कोर्ट नहीं एडजस्ट करता है, नहीं एडजस्ट करता है। नेक्स्ट हमारा वन लाइनर है, ये आपसे क्या कहना चाहता है, ये बताना चाहता है मेट्रोपॉलिटन एरिया। अब आप कहेंगे कि ये साहब ये मेट्रोपॉलिटन एरिया क्या होता है, बात तो यहां पे फंस गए। तो मैं आप सभी लोगों से कहूंगा कि जहां पे 1 मिलियन या फिर 1 मिलियन से ज्यादा पॉपुलेशन होती है, उस जगह को हम लोग मेट्रोपॉलिटन महानगर के नाम से जानते हैं। और वहां पे कौन मिलते हैं? वहां पे हमको मिलते हैं महानगर मजिस्ट्रेट साहब मिलते हैं। कौन मिलते हैं? तो वहां पे मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट साहब मिलते हैं। और उसी मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट की यहां पे चर्चा करने के लिए हमको बुलाया गया है। कहा जा रहा है metropolitan area comprises of any city और town whose population exceed 1 million। यही आपसे पूछा जाएगा कि कितना मिलियन होते हैं, तो आपसे यही ऑप्शन में दिया जाएगा 1 million for the purpose of this code. अगर किसी भी क्षेत्र को हमें मेट्रोपॉलिटन एरिया घोषित करना है या फिर अगर वहां पे मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट साहब बैठे हैं तो उसकी एरिया हमें कितनी काउंट करनी होगी, तो हमें उसका एरिया एज्यूम करना होगा, प्रिज्यूम करना होगा, हमें मानना होगा कि वहां की एरिया कितनी है, 1 मिलियन है, तो वह मेट्रोपॉलिटन एरिया उसको घोषित किया जाएगा। आगे देखिए यहां पे आ गया जो आपका section नंबर 24 से रिलेटेड, जो कि पब्लिक प्रोसिक्यूटर से रिलेटेड था, ये यहां पे आ गया। कहा जा रहा था ना टू you, क्यों आया भाई? मैं पब्लिक प्रोसिक्यूटर हूं। टू you, तू कौन है? मैं पीपी साहब हूं, मैं पब्लिक प्रोसिक्यूटर हूं। वही वाला कॉन्सेप्ट आपको यहां पर देखने के लिए मिल रहा है। कहा जा रहा है section नंबर 24, मैं वही टर्मिनोलॉजीज याद कर रहा हूं, मैं उसी टर्मिनोलॉजीज को आपको याद कराने के लिए मैं वही वन लाइनर लेकर के आ रहा हूं जहां से आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बनते हैं। इररेलेवेंट मटेरियल को यहां पे समझाना, इररेलेवेंट मटेरियल को बताना, आपके सामने लेकर के आना और आपके समय को खराब करना मेरा इंटेंशन नहीं है। मेरा इंटेंशन यह है कि जहां से आपके एग्जामिनेशन में नंबर ऑफ क्वेश्चंस बनते हैं वहीं पे मैं आपको लेकर के आऊं और वहीं पे मैं आपको टारगेट करके ये सारी चीजें बताने का काम कर रहा हूं। फिर यहां पर देखिए section नंबर 24 अपनी कहानी क्या बताता है। section नंबर 24 बताता है अपॉइंटमेंट ऑफ पब्लिक प्रोसिक्यूटर साहब के बारे में बताता है। जब जब हम section नंबर 24 की बात करेंगे, खास करके criminal procedure code के अंतर्गत, तब तब वो हमें बताएगा कि किस तरह से अपॉइंटमेंट किया जाता है। मेरा अपॉइंटमेंट नहीं, आपका अपॉइंटमेंट नहीं, पीपी साहब का, पब्लिक प्रोसिक्यूटर साहब के अपॉइंटमेंट की बात हमको section नंबर 24 के अंतर्गत देखने के लिए मिलती है। क्या कह रहा है section 24 provide for the appointments of the public prosecutor. Public prosecutor are appointed to conducted any prosecution, appeal और अदर प्रोसीडिंग्स। यहां पे आपसे एक लैंग्वेज में कर रहे हैं कि किसी भी मामले को अगर देखना होगा तो कौन देखेगा? किसी भी प्रकार का कोई भी प्रोसिक्यूशन होगा, किसी भी प्रकार का कोई भी अपील होगा या फिर कोई भी प्रोसीडिंग होगा, ये किस तरह से चलेगा? तो उसकी स्टार्टिंग जो होगी, जो केस की स्टार्टिंग होती है, जो ओपनिंग होती है, वो किसके द्वारा होती है? तो इसी पीपी साहब के द्वारा ही होती है। कह रहा है proceeding on behalf of the government which appointed him और हर। ये गवर्नमेंट के द्वारा क्या होते हैं? अपॉइंटेड किए जाते हैं। इन्हीं को आप लोग प्यार से सरकारी वकील वकील साहब सरकारी वकील साहब कहे जाते हैं। ये किनके बिहाफ पे काम करते हैं? तो ये राज्य सरकार के बिहाफ पे काम करते हैं, ये केंद्र सरकार के बिहाफ पे काम करते हैं। सभी जगहों पे आप देखेंगे तो वहां पे आपको स्टैंडिंग काउंसिल्स कुछ मिलेंगे, कुछ आपको पीपी साहब देखने के लिए मिलेंगे। जहां पे जैसी जरूरत रहती है वहां पे अपॉइंटमेंट करके रखा जाता है। यहां पर देखिए पब्लिक प्रोसिक्यूटर साहब के बारे में कुछ और भी तथ्य आपको देखने के लिए मिल रहा है। कहा जा रहा है कि public prosecutor are appointed in the high court and the district court. आप देखेंगे अगर हाई कोर्ट लेवल की अगर हम बात करते हैं तो हाई कोर्ट में आप देखेंगे कि वहां पे स्टैंडिंग काउंसिल आपको देखने के लिए मिलेंगे। सबसे पहले आपको कौन देखने के लिए मिलता है? सबसे पहले आपको जब कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के article नंबर 165 को अगर आप देखते हैं तो वहां पर आपको एजी साहब, एडवोकेट जनरल आपको देखने के लिए मिलेंगे। क्या देखने के लिए मिलेंगे? अगर हम स्टेट लेवल की बात करते हैं, अभी सेंट्रल लेवल की हम बात नहीं कर रहे हैं, अभी हम स्टेट लेवल की बात कर रहे हैं, तो वहां पे आपको एडवोकेट जनरल आपको देखने के लिए मिलेंगे। एडवोकेट जनरल के जो नीचे आते हैं वहां पे डबल एजी होते हैं, एडिशनल एडवोकेट जनरल होते हैं। ये पूरी की पूरी हायरार्की है और ये हायरार्की हर एक स्टूडेंट को आना ही चाहिए अपने हाई कोर्ट के अकॉर्डेंस में। जो भी बातें मैं आपको बता रहा हूं, पहली बात तो ये स्टेट के बिहाफ पे बता रहा हूं, दूसरी बात हाई कोर्ट के बिहाफ पे बता रहा हूं कि हाई कोर्ट के लिए ये डेजिग्नेशन होती है। सबसे तो पहले एजी साहब होते हैं जिनको हम लोग महाधिवक्ता कहते हैं, एडवोकेट जनरल के नाम से जानते हैं। उसके नीचे होते हैं double AG, additional advocate general. उसके नीचे होते हैं मुख्य अस्थाई अधिवक्ता होते हैं। फिर उनके अंतर्गत होते हैं हमारे स्टैंडिंग काउंसिल, फिर उनके अंदर होते हैं हमारे ब्रीफ होल्डर साहब। तो ये पूरी की पूरी हायरार्की चली आती है और वही यहाँ पे चीजें आपको बताने का काम किया जा रहा है। कहा जा रहा है कि public prosecutor are appointed in the high court as well as district court, दोनों जगह इनको अपॉइंट करने का काम किया जाता है by any of the government, that is state और सेंट्रल, दोनों, क्योंकि भाई मुकदमा तो दोनों लोगों का आता है। कभी कभी आप देखेंगे कि जैसे मैं एक केस का नाम लेना चाहता हूं, बहुत ही लैंडमार्क जजमेंट है जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के द्वारा दिया गया जजमेंट है, Kesavananda Bharati versus state of Kerala की अगर हम बात करते हैं, Kesavananda Bharati versus state of Kerala की बात करते हैं, भाई यहां पे स्टेट की बात आती है तो उनके बिहाफ पे कौन देखेगा? स्टेट देखेगी। कहां की स्टेट देखेगी? अगर केरल सरकार की है तो केरला की स्टेट देखेगी। अगर यही उत्तर प्रदेश का मामला होता तो उत्तर प्रदेश की हमारे पीपी साहब देखते हैं। लेकिन जब जब इंडिया की बात आती है तो इंडिया लेवल पे भी तो मामला मारा जाता है। तो इंडिया लेवल का जब मामला आता है, यूनियन ऑफ इंडिया की जब हम बात करते हैं, तो वहां पे हमारे सेंट्रल लेवल के पीपी साहब देखने का काम करते हैं। तो ये सभी के सभी चीजों को आपको जानने की बेहद जरूरी है। साथ ही साथ कह रहा है it is discretionary for the central government to appoint a public prosecutor in the district. ये उनके डिस्क्रिशनरी पे डिपेंड करता है। आप सभी कोर्ट्स में नहीं देखेंगे कि वहां पे आपको सेंट्रल लेवल के भी पीपी साहब देखने के लिए मिलेंगे, नहीं, ये ऐसा पॉसिबल नहीं है। लेकिन स्टेट के द्वारा हर कोर्ट में आपको पीपी साहब देखने के लिए मिलेंगे। लेकिन यहां पे सिर्फ और सिर्फ एक्सेप्शंस बताया जा रहा है। किसके लिए बताया जा रहा है? तो केंद्र सरकार के लिए बताया जा रहा है कि ऐसा नहीं है कि हर जगह केंद्र सरकार क्या कर रही है, हर जगह केंद्र सरकार अपने पीपी को अपॉइंट करके रख रही है। वो चाहे तो नहीं भी कर सकती है, उसके डिस्क्रिप्शन पे डिपेंड कर रहा है। ऐसा नहीं कि भाई कहा गया है तुमको अपॉइंट करना है तो करो, नहीं, ऐसा नहीं है। अगर गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है कि नहीं मुझे इस डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पे मुझे अपने सेंट्रल लेवल के पीपी साहब को अपॉइंट करने की आवश्यकता है तो धूमधाम से कर सकती है। अगर उसको लगता है कि नहीं मुझे अपॉइंट करना है तो नहीं भी करेगी, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। आप डंडा लेकर के नहीं खड़े हो जाएंगे कि नहीं सेंट्रल गवर्नमेंट तुम्हें अपॉइंट करना ही पड़ेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहां पर देखिए क्या कर रहा है, कह रहा है it is mandatory for the state government. लेकिन स्टेट के लिए मैंडेटरी होता है, क्योंकि मैंने आप लोगों से ऑलरेडी बताया कि कोई भी केसेस की जो ओपनिंग होती है वो कौन करता है, तो वो ओपनिंग हमारे पीपी साहब के द्वारा की जाती है। पता चले कि प्रयागराज एक डिस्ट्रिक्ट है, प्रयागराज में हम पीपी अपॉइंट नहीं करेंगे। अरे भैया अपॉइंट नहीं करेंगे तो केस की ओपनिंग कौन करेगा? अब बताइए आप, केस की ओपनिंग नहीं होगी तो कोर्ट कैसे रन करेंगे, नंबर ऑफ केसेस की संख्या बढ़ जाएगी। इसीलिए मैंडेटरी इसको बनाया गया स्टेट गवर्नमेंट को। स्टेट गवर्नमेंट की डिस्क्रिशनरी पावर पे ये चीजें नहीं छोड़ने का काम किया गया। तो पता चले स्टेट गवर्नमेंट कहेगा कि हम भी नहीं करेंगे, तो केस कैसे खत्म होगा, केस तो और दिन प्रतिदिन बढ़ता जाएगा। इसीलिए कहा जा रहा है it is mandatory for the state government to appoint a public prosecutor in the district. उनको डिस्ट्रिक्ट में अपने पब्लिक प्रोसिक्यूटर अपॉइंट करके रखने की डेफिनेटली जरूरत है। यहां पर फिर नीचे देखिए, अगर आप कहेंगे कि पब्लिक प्रोसिक्यूटर को अपॉइंट कैसे किया जाता है, क्या जज साहब करते हैं क्या अपॉइंट, या हाईकोर्ट के जज साहब करते हैं क्या? नहीं, उनको अपॉइंटमेंट करने का काम किसके द्वारा किया जाता है? तो यहां पे हमारे एग्जीक्यूटिव का सहारा लिया जाता है, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट का सहारा लिया जाता है। जब जब आप एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट की बात करेंगे तब तब मैं बात करूंगा डीएम साहब की, क्योंकि वो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट हैं और हमारे पास जुडिशियल मजिस्ट्रेट। हमारे पास दो प्रकार के मजिस्ट्रेट होते हैं, यहां पे भी देखने का आप काम करिए। अगर हम मजिस्ट्रेट की बात करते हैं, अगर हम मजिस्ट्रेट की बात करते हैं तो साथियों हमारे पास दो प्रकार के मजिस्ट्रेट होते हैं। एक तो हमारे एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट हो गया, यहां पे ईएम साहब हो गए एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट, और एक हमारे जुडिशियल मजिस्ट्रेट। हमारे पास दो प्रकार के मजिस्ट्रेट होते हैं। ये जो मजिस्ट्रेट होते हैं साथियों इनको कहा जाता है एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट। मींस कि इसके अंतर्गत हमारे डीएम साहब आएंगे, एसडीएम साहब आएंगे, बाकी जो भी इनके नीचे हायरार्की होगी वो आएगी। साथ ही साथ अगर हम जुडिशियल मजिस्ट्रेट की बात करते हैं तो यहाँ पे फर्स्ट क्लास आएंगे, सेकंड क्लास आएंगे, हमारे सीजीएम साहब आएंगे, ये सभी लोग हमारे जुडिशियल मजिस्ट्रेट के अंतर्गत कंसीडर किए जाते हैं। तो आप इन बातों को ध्यान में रखने का काम करिए। लेकिन अब देखिए, अब मामला यहां पे क्या आ रहा है। मामला ये आ रहा है कि जो हमारे पीपी साहब हैं वो तो किसके साथ डील कर रहे हैं, वो तो जुडिशियल मजिस्ट्रेट के साथ डील कर रहे हैं ना। तो उसमें इनको कहां से घसीटा जा रहा है, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट साहब को कहां से घसीटा जा रहा है, घसीटा जाएगा, इनकी भी जरूरत है। अब देखिए इनकी जरूरत क्या है। जब जब पैनल बनाया जाएगा, किसके लिए पैनल बनाया जाएगा, जब जब एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट, जब जब पैनल बनाया जाएगा पीपी साहब की नियुक्ति को लेकर के, तो ये पैनल, ये रजिस्टर कौन बनाने का काम करेगा, तो ये बनाने का काम करेंगे हमारे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट साहब। देखिए यहां पे किस तरह से इन्वॉल्व इनको करने का काम किया गया है। तो CPC के अंदर आप देखेंगे तो आपको डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट भी देखने के लिए मिलेगा, मींस कि एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट भी देखने के लिए मिलेगा, साथ साथ judiciary मजिस्ट्रेट भी आपको देखने के लिए मिलेगा। जब जब हम एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट की बात करेंगे तो इनकी भूमिका हमारे criminal procedure code में बहुत कम है, बहुत ज्यादा नहीं है, बहुत कम है। ये बना है एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के लिए और एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट की भूमिका पूरी की पूरी आपको देखने के लिए मिलेगी। कहा जा रहा है the district magistrate shall in consultation with the session जज। ये किससे, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट साहब जो होंगे वो किससे कंसल्ट करेंगे, तो वो कंसल्ट करने का काम करेंगे सेशन जज से। हमारे कौन काम करेगा, तो जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट साहब होंगे वो कहेंगे कि सेशन जज साहब, मींस की जो जिला जज हमारे होंगे, सेशन जज साहब आप क्या करिए, एक पैनल बनाइए और पैनल से आप हमें नाम एक्सट्रैक्ट करके दीजिए। किसका नाम एक्सट्रैक्ट करके दीजिए, तो वो पर्सन जो फिट है, किसके लिए, जो फिट है पब्लिक प्रोसिक्यूटर बनने के लिए। कहां पे बनने के लिए, एक जिले में पब्लिक प्रोसिक्यूटर। मान लीजिए कि मैं किसी कॉलेज का प्रिंसिपल हूं, तो मुझसे क्या मांगा जा रहा है, मुझसे डीएम साहब रिपोर्ट मांग रहे हैं कि आप अच्छे अच्छे स्टूडेंट को सेलेक्ट करके दीजिए जिनको मैं स्टेट लेवल पे गेम खेलने के लिए भेजूंगा अपने अपने डिस्ट्रिक्ट के बिहाफ पे। तो प्रिंसिपल साहब क्या करेंगे, प्रिंसिपल साहब वहां से नाम निकालेंगे, अच्छा ये रामू श्यामू छोनू हनु जो भी होंगे उनका नाम दे देंगे कि हाँ ये हमारे पास से हैं, आप इनको क्या करिए, आप इनको रिकमेंड करिए कि ये स्टेट लेवल पे या जिस लेवल पे जाकर के खेलना चाहते हैं ये खेलने का काम करेंगे। सेम एज यूजुअल काम यहां पे होता है। जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट साहब होंगे उन्हीं के कंसल्टेशन में जो हमारे सेशन जज साहब होंगे वो क्या करेंगे, एक लिस्ट प्रिपेयर करेंगे, क्योंकि सेशन जज को पता है कि कौन कौन हमारे यहां एडवोकेट है और कौन कितना बढ़िया प्रैक्टिस करता है। और इसमें भी एक मिनिमम एज मांगा गया कि आप 7 साल से क्या कर रहे हैं, एज अ एडवोकेट आप प्रैक्टिस कर रहे हैं। और ये बात आपको कहां देखने के लिए मिलता है, तो मैं कहूंगा section नंबर 24 सब क्लॉज 7 के अंतर्गत ये चीजें आपको देखने के लिए मिलती है कि वहां पे 7 साल का आपके सामने एक प्रैक्टिस का क्राइटेरिया रखा जाता है कि अगर आप इस क्राइटेरिया में फॉल कर रहे हैं तो आपका नाम हम कहां पर दे सकते हैं, तब मैं आपका नाम एज अ पीपी बनने के लिए पीपी के पैनल में मैं प्रोवाइड कर सकता हूं। वही बात यहां पे कही जा रही है। कहा जा रहा है the district magistrate shall in consultation with the session जज prepared a panel of name of person fit to be appointed as public prosecutor in the district। अब तो बताया जाएगा सेशन जज साहब के द्वारा ना कि हाँ ये फलाने फलाने व्यक्ति क्या है, इनको आप रिकमेंड कर दीजिए सरकार के पास। सरकार अब इनमें से किसको बनाती है, अब ये सरकार के ऊपर डिस्क्रिप्शन पे डिपेंड करता है। तो ये बात बस यहां पे आपको देखने के लिए मिल रहा है। फिर यहां पर दे रहा है eligibility to become a public prosecutor minimum 7 year of practice. मैंने ऑलरेडी ये चीज आपको बताने का काम किया है कि यहां पे कितना साल का प्रैक्टिस आपसे मांगा जाता है, तो यहां पे आपसे 7 साल का प्रैक्टिस मांगा जाता है। और ये बात आपको कहां पर देखने के लिए मिलता है, तो ये बात आपको देखने के लिए मिलता है CrPC के section नंबर 24 के क्लॉज 7 के अंतर्गत आपको ये चीजें देखने के लिए मिलती हैं। 7 साल का एक्सपीरियंस है, section नंबर 24 के क्लॉज 7 में आपको देखने के लिए मिलता है। इस तरह से आप इसको याद करने का काम करिए और ये आपके एग्जामिनेशन में यहां से डेफिनेटली अगर क्वेश्चन पूछता है तो पूछने का काम करेगा ही करेगा, बिल्कुल भी आपको यहां पे छोड़ने का काम नहीं करेगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है साथियों। जब जब हम एलिजिबिलिटी की बात करते हैं, किसी की एलिजिबिलिटी की अगर हम बात करेंगे तो एलिजिबिलिटी से रिलेटेड क्वेश्चन हमारे reason and assertion based type question में हमसे जरूर पूछने का काम किया जाता है। साथ ही साथ यहां पे नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपसे क्या कहा जा रहा है, नेक्स्ट कहा जा रहा है, किसकी बात की जा रही है, कह रहा है eligibility for special public prosecutor. अभी तक तो आप लोग पब्लिक प्रोसिक्यूटर तक ही सीमित थे ना। मान लीजिए कि कोई स्पेशल मामला आ जाता है, स्पेशल कोर्ट्स भी आपको देखने के लिए मिलता है कि बहुत से स्पेशल कोर्ट्स भी हमारे लिए बना करके रखे गए हैं। जब कभी भी आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट विजिट करिए तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में आप जाइए और क्रिमिनल जहां पे कोर्ट्स बने होते हैं, क्रिमिनल कोर्ट्स के तरफ आप जाइए और देखिए कि क्या स्पेशल कोर्ट्स किसको कहते हैं। जाहिर सी बात है अगर उसका नाम दिया गया है कि भाई साहब ये स्पेशल कोर्ट है तो वहां पे स्पेशल प्रकार के स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर भी तो होंगे। ऐसा तो नहीं कि नॉर्मल पब्लिक प्रोसिक्यूटर को भेज दिया जाएगा। भाई अगर ये स्पेशल है तो उसका दाम भी तो महंगा होगा। ये स्पेशल चाय, भैया स्पेशल चाय देना, स्पेशल चाय देगा, चुक्कड़ में देगा तो चुक्कड़ का दाम भी तो रख करके वो लेगा। तो वही चीज यहां पे बताने का काम किया जा रहा है कि यहां पे एलिजिबिलिटी को भी देखा जाएगा, स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर की एलिजिबिलिटी क्या होती है, तो उनसे भी मांगा जाता है कि भैया आप अगर 10 साल से प्रैक्टिस कर रहे हैं तभी हम आपके नाम को आगे बढ़ा सकते हैं। क्या बनने के लिए, as a special public prosecutor बनने के लिए मैं आपके नाम को रिकमेंड कर सकता हूं। और ये बातें आपको कहां पर देखने के लिए मिलती हैं, जैसे आपने section नंबर 24 सब क्लॉज 7 में पब्लिक प्रोसिक्यूटर के लिए देखा था, बस एक कदम आप नीचे उतर जाइए, section नंबर 24 क्लॉज 8 के अंतर्गत आपको स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर्स के बारे में देखने के लिए मिलेगा कि हां इन्हीं व्यक्ति को हम स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर नियुक्त कर सकते हैं जिनके पास 10 साल का एज अ एडवोकेट के रूप में एक्सपीरियंस है और ये बातें हमको बताया जा रहा है। तो बताया जा रहा है CrPC के section नंबर 24 सब क्लॉज 8 के अंतर। यही आपको जानने की, यही आपको समझने की आवश्यकता है और यहीं से आपके परीक्षा में क्वेश्चन पूछा जाएगा, अगर पूछा जाएगा भी तो यहीं से section नंबर 24 सब क्लॉज 7 से और section नंबर 24 सब क्लॉज 8 से, बाकी कहीं से भी आपसे क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। इस बात का मैं आप लोगों को विश्वास दिलाता हूं। आप लोग प्रीवियस ईयर पेपर को देखेंगे तब आपको यहां पे एनालिसिस आपका तगड़ा होगा। फिर यहां पर देखिए क्या कहा जा रहा है, नेक्स्ट कहा जा रहा है, नेक्स्ट में आपसे कहा जा रहा है, कह रहा है कि section 25 provides for the appointment of the assistant public prosecutor. किसकी बात कर रहा है? अब एपीपी की भी बात कर लेते हैं कि असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर क्या होते हैं। तो अभी तक तो section नंबर 24 पे आप सभी लोग थे, अब section नंबर 25 पे आ जाएंगे और section नंबर 25 जब जब आएगा तब तब कहेगा कि हम किसको अपॉइंट करेंगे, तो हम एपीपी साहब को, असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर साहब को यहां पे अपॉइंट करने का काम करेंगे। जैसे कि मैंने हाईकोर्ट के लिए हायरार्की आप सभी लोगों को बताया था कि सबसे पहले हमारे ऊपर एडवोकेट जनरल होंगे, उनके नीचे क्या होंगे, डबल एजी साहब होंगे, एडिशनल एडवोकेट जनरल होंगे, उनके नीचे साहब क्या होंगे, मुख्य अस्थायी अधिवक्ता होंगे, मींस की चीफ स्टैंडिंग काउंसिल होंगे। एज यूजुअल यहां पे भी हायरार्की चली आ रही है। सबसे पहले हमारे पीपी साहब थे, पीपी साहब को आप लोगों ने देख लिया, स्पेशल केसेस में स्पेशल पीपी साहब थे, उनको भी आपने देखने का काम किया। तो ये section नंबर जब 25 के पास पहुंचेंगे तो section नंबर 25 भी तो अपना तकलीफ बताएगा, कहेगा कि साहब हमें भी नियुक्त कर लीजिए। तो इनको नियुक्त किस नाम से किया जाएगा, तो इनको किया जाएगा असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर के नाम से। इनको section नंबर 25 के अंतर्गत इंक्लूड किया जाता है। Assistant public prosecutor for conducting prosecution in the court of magistrates के लिए इनको बनाया जाता है। तो ये सभी बातें आपको जानने की आवश्यकता है। यहां पर दे रहा है, कर assistant public prosecutor is appointed by the state government और the central government. जैसा आपने पीपी साहब के लिए देखा था, जो प्रोविजन जिस तरह से उनको अपॉइंट किया जा रहा था, एज यूजुअल यहां पे भी ये चीजें आपको यहां पर भी देखने के लिए मिल रही है कि इनको भी अपॉइंट करने का काम कौन कर रहा है, दोनों गवर्नमेंट कर रही है, central government as well as state government. Central government के पास मैंडेटरी नहीं है, बट स्टेट गवर्नमेंट के पास इस प्रकार की मैंडेटरी है कि नहीं साहब आपको अपॉइंट करके रखना जरूरी है, और ये बात इंपॉर्टेंट होना भी चाहिए और अपॉइंट आपको करने की आवश्यकता है। यहां पर नेक्स्ट देखिए, कह रहा है in case no assistant public prosecutor is available for the purpose of any particular cases, then the district magistrate may appointed any other person to be the assistant of the prosecutor in charges of that cases. किसी को भी किया जा सकता है और ये किसके बिहाफ पे कौन कर सकता है, तो ऐसा करने के लिए एलिजिबल हैं हमारे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट साहब। यहाँ पे फिर एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट का सहारा लेने का काम किया गया है। कब? जब हमारे पास असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर नहीं होंगे, at that time district magistrate किसी को भी अपॉइंट कर सकते हैं, किसी भी पर्सन को यहाँ पे अपॉइंट कर सकते हैं। इनके लिए किसी भी प्रकार का कोई भी स्पेशल क्राइटेरिया नहीं बनाया गया है। साथ ही साथ यहां पर देखिए एक बात और लिखा है, और यह बात आप सभी लोगों को चौंकाने वाली है। यहाँ पे पुलिस ऑफिसर की बात की जाती है। अब पुलिस ऑफिसर क्या कर सकता है, पुलिस ऑफिसर की भी देख लीजिए, कर रहा है। अब police officer may be appointed by the district magistrate. Police officer को भी अपॉइंट किया जा सकता है। किसके द्वारा अपॉइंट किया जा सकता है? तो जहां पे अपॉइंटमेंट की बात आ रही है, किसको लेकर के? पीपी साहब को लेकर के, एपीपी साहब को पीपी साहब को लेकर के, एपीपी साहब को लेकर के। तो वहां पे काम कौन कर रहा है? वहां पे हमारा एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट काम कर रहा है। फिर यहां पे आपको एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट देखने के लिए मिल रहा है, कर रहा है। अब police officer may be appointed by the district magistrate as above except when has taken part in the investigating for the purpose of that particular cases or if it has been below in the rank of inspector। इनको भी क्या बनाया जा सकता है? इनको भी यहां पर अपॉइंट किया जा सकता है एज अ एपीपी के रूप में। और किसके द्वारा अपॉइंट किया जा सकता है? तो ये अपॉइंटमेंट करने का काम कौन करेगा? तो ये जो अपॉइंटमेंट होगा, ये अपॉइंटमेंट करने का काम हमारे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट साहब के ही द्वारा किया जाएगा, और किसी भी के पास अथॉरिटी नहीं है जो कि यहाँ पे अपॉइंट कर सकता है, सिर्फ और सिर्फ हमारे मजिस्ट्रेट साहब ही कर सकते हैं, और वो भी एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट साहब कर सकते हैं। किसको कर सकते हैं? तो not below the rank of inspector, inspector से नीचे वाले को भी यहाँ पे नहीं कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि जिस पुलिस से हमारी बन रही है, जो पुलिस हमारा दोस्त है, उसी को हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे नियुक्ति दे दे रहे हैं, ऐसा नहीं है। और सिर्फ और सिर्फ पार्टिकुलर केस के लिए, ये नहीं कि हमेशा के लिए इंस्पेक्टर गिरी छोड़वा करके हम उनको एपीपी बनवा दे, ऐसा भी नहीं है। अब हमारे पास डायरेक्टरेट ऑफ पब्लिक प्रोसिक्यूटर भी आ जाता है, जो कि section नंबर 25 कैपिटल ए के अंतर्गत आपको देखने के लिए मिलता है। और यहां से भी आपके एग्जामिनेशन में रेगुलरली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, section नंबर 24 और section नंबर 25 से और section नंबर 25 कैपिटल ए से। कहा जा रहा है section number 25 A provided for the directorate of the prosecution which may be established by the state government. ये किसके द्वारा एस्टेब्लिश्ड किया जाता है साथियों? तो ये जो एस्टेब्लिश्ड किया जाता है, एस्टेब्लिश्ड करने का काम हमारा स्टेट गवर्नमेंट करता है। And it will be consist of directorate of prosecution. किसके बारे में बता रहा है? डायरेक्टरेट, ये उनका ऑफिस है, directorate of the prosecution, and as may be the deputy director of the prosecution as think fit. यहां पे किसी को भी बैठाया जा सकता है, या तो directorate of the public prosecution या फिर डायरेक्टर ऑफ प्रोसिक्यूशन को, जिसको भी फिट यहां पे सेंट्रल हमारी स्टेट गवर्नमेंट समझती है उसको यहां पे रख सकती है। अब इनके भी थोड़े से एलिजिबिलिटी के बारे में देख लीजिए कि इनकी क्या एलिजिबिलिटी है, ये क्या कहना चाहते हैं, इनके भी तकलीफ को हम देख लेते हैं। ये कहना चाहते हैं eligibility to be appointed as the director prosecutor और deputy director prosecutor minimum 10 year of practice as an advocate, वही बनेगा जो कम से कम 10 साल तक एज ए अधिवक्ता के रूप में रहा हो। और इससे पहले आप लोगों ने स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर में भी देखा था, वहां पे भी आपसे बताने का काम किया गया था कि वही व्यक्ति स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर बन सकता है section नंबर 24 सब क्लॉज 8 के अंतर्गत, जिनके पास क्या होगा, एज अ एडवोकेट 10 साल का प्रैक्टिस होगा। वही सेम एलिजिबिलिटी यहां पे भी आपको देखने के लिए मिल रही है अगर हम एलिजिबिलिटी की बात करते हैं। फिर यहां पे कह रहा है कि directorate of prosecution shall be functions under the administrative control of the head of the home department of the state. ये किसके कंट्रोल में होता है? ये एडमिनिस्ट्रेटिव के कंट्रोल में होता है, प्रशासन के, जिला प्रशासन के कंट्रोल में होता है। और किस जिला प्रशासन के कंट्रोल में होता है? तो होम डिपार्टमेंट, जो गृह मंत्रालय होता है उस राज्य का, उसी राज्य के गृह मंत्रालय के अंतर्गत ये काम करने का काम करता है। तो डायरेक्टरेट ऑफ पब्लिक प्रोसिक्यूटर को आप यहां पे ध्यान से देखेंगे और ये बार बार यहां से आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा जाता है, इसीलिए इन सभी चीजों को मैं यहां पे रखने का काम किया हूं। Every public prosecutor, additional public prosecutor and the special public prosecutor shall be subordinate to the directorate of prosecution. जितने भी हमारे पब्लिक प्रोसिक्यूटर होते हैं, पीपी साहब होते हैं, जो कि section नंबर 24 के अंतर्गत डिफाइन किए गए हैं, जो भी हमारे स्पेशल पीपी साहब होते हैं जो कि section नंबर 24 सब क्लॉज 8 के अंतर्गत जिनकी पूरी की पूरी लिस्ट बता दी गई है कि 10 साल का उनके पास क्या होना चाहिए, एज अ एडवोकेट प्रैक्टिस होने चाहिए। वो किसके सबऑर्डिनेट होते हैं? वो सबऑर्डिनेट होते हैं इसी डायरेक्टरेट ऑफ पब्लिक प्रोसिक्यूटर के। तो साथियों ये था पूरा का आज का सेशन जो कि मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर के आया था। खास करके अगर आप jharkhand judiciary का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वहां के लिए सबसे सूटेबल और सबसे अच्छा आज टॉपिक मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया था। फिर जो हम ये पार्ट हमारा साथियों यहाँ पे पार्ट फर्स्ट था, अब पार्ट सेकंड जो हम लेकर के आएंगे उसमें हम बात करेंगे अरेस्ट के बारे में, बहुत मजा करेंगे किस तरह से पुलिस जाती है, किसी को धमका करके भी अरेस्ट कर सकती है, उसके पूरे के पूरे फंडामेंटल राइट्स का कबाड़ा निकाल करके पुलिस वाले चले आते हैं, अरेस्ट करके चले आते हैं और 4-4 दिन तक बैठा करके किस तरह से कस्टडी में रखते हैं। इन सभी चीजों के बारे में हम एक एक करके आपके सामने डिफाइन करने का काम करेंगे। साथ ही साथ जितने भी हमारे पास landmark judgement Supreme Court of India के द्वारा प्रोवाइड किए गए हैं उन सभी को हम यहां पे पढ़ने का काम करेंगे, जिसमें डीके बसु का केस आ जाता है और नीलबती बोहरा का केस आ जाता है। जो भी केसेस हमारे पास आ जाते हैं उन सभी केसेस को भी हम पढ़ने का काम करेंगे। साथियों ये था एक छोटा सा सेशन जो कि मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर के आया था। साथियों आप इस वीडियो को जरूर अपने दोस्तों में शेयर करिएगा। मैं बीच में कभी नहीं कहता हूं कि इस वीडियोस को आप शेयर करिए, इसको लाइक करिए, बस ये मेरा पैशन है, मेरा शौक है कि मैं यहाँ पे खड़ा होता हूं, आप लोगों को बताता हूं। अगर आप लोगों का मन करे तो इसे शेयर करिए, ना मन करे ना शेयर करिए। मैं यहां तक अब यह भी नहीं कहता कि नहीं आपको इसको शेयर करने की आवश्यकता है, डेफिनेटली ना करिए, आपका नहीं मन लग रहा है ना शेयर करिए, लेकिन आपको ये सेशन बहुत ही ज्यादा पसंद आएगा, इस बात के मैं दावा करता हूं। फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।